Everyone, my name is Nidhi Bhatnagar and I welcome you all in this channel. तो आज के वीडियो में हम क्या सीखेंगे, देखो आज हम करने वाले हैं क्लास फोर्थ का Living Science की बुक से chapter number five solids liquids and gases. बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और काफ़ी इजी चैप्टर है, आराम से समझ आएगा। तो all credit goes to writer as well as the publisher. Without delay अब हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। लुक अराउंड योर रूम, अपने रूम के आसपास देखो, चलो नज़र दौड़ाओ और अपने आसपास देखो। You will see doors, windows, books, boxes, tumblers, water bottles, pen, CDs and many other things. तो आपको ना बहुत सारी चीज़ें नज़र आने वाली हैं। आपको दरवाजे यानी कि डोर्स दिखाई देंगे, आपको विंडोज़ यानी कि खिड़कियाँ दिखाई देंगी, आपको बुक्स यानी कि किताबें दिखाई देंगी, आपको बॉक्सेस दिखाई देंगे, आपको टम्बलर ग्लासेस दिखाई देंगे, वाटर बॉटल्स आपको दिखाई देंगे और पेन वगैरह आपको दिखाई देंगे, सीडीज़ दिखाई देंगे और आपको बहुत सारी चीज़ें दिखाई देंगी। बेसिकली उनका कहने का मतलब है कि हमें वेराइटी ऑफ थिंग्स देखने के लिए मिलती हैं भाई अपने आसपास। All these are made of different materials, और ये जितनी भी चीज़ें हैं ये अलग अलग मटेरियल्स की बनी हुई होती हैं। Doors and windows are made of wood, glass और मेटल। जो हमारे दरवाजे होते हैं, जो हमारा मतलब, आ, कह सकते हैं विंडोज़ यानी कि खिड़कियाँ होती हैं, वो लकड़ी के बने होते हैं, वो ग्लास यानी कांच के बने होते हैं, मेटल के बने होते हैं, यानी कि अलग अलग चीज़ों से मिलकर बने होते हैं। Books and boxes are made of papers. किताबें और बॉक्सेस जो बने होते हैं वो बने होते हैं पेपर्स से। टम्बलर्स यानी कि ग्लासेस एंड बॉटल्स किस चीज़ से बने होते हैं, मेड ऑफ होते हैं ग्लास और प्लास्टिक के, यानी कि कांच के भी होते हैं और प्लास्टिक के भी होते हैं। CDs and pens are made of plastic. CD है, पेन है, ये किसके बने होते हैं, ये प्लास्टिक से बने होते हैं। So the things around us, जो चीज़ें हमारे आसपास होती हैं, are made of different materials. वो चीज़ें बनती हैं अलग अलग काइंड ऑफ मटेरियल्स से। What is matter made up of? Matter किस चीज़ से बनता है? तो all matter in the world is made up of molecules. छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स, बहुत छोटे मॉलिक्यूल्स जो होते हैं उससे जो है वो मैटर बनता है। जितने भी मैटर हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, ठीक है, हम कह सकते हैं वो किससे बनती हैं, मॉलिक्यूल्स से। सो मॉलिक्यूल्स क्या हैं भाई? Molecules are the smallest substances in matter. तो मॉलिक्यूल्स होते हैं सबसे छोटे सब्सटेंस मैटर के। कोई भी चीज़ का जो सबसे छोटा, सबसे छोटा, छोटे से छोटा, आप कोई भी एक टुकड़ा ले लीजिए, उसको कूटिए, उसके टुकड़े कीजिए और टुकड़े कीजिए और उसे कूटिए और छोटे, तो वो जो छोटे से छोटा टुकड़ा भी निकलता है वो होते हैं हमारे molecules. In matter that can exist independently. तो मैटर में ये इंडिपेंडेंटली रहते हैं। For example a drop of water is made up of molecule of water, है ना। पानी की जो बूंद होती है वो किससे बनती है? वो बनती है मॉलिक्यूल से पानी का, ठीक है। अब स्टेट ऑफ मैटर्स, चीज़ों का स्टेट कैसा होता है, मैटर्स का स्टेट कैसा होता है। Matter exist in three states, तीन स्टेट्स में रहते हैं। सॉलिड में, ठीक है, चीज़ें सॉलिड होती हैं, जैसे कि आप अपने हाथ में कोई भी लकड़ी का टुकड़ा पकड़िए, वो कैसा है, हार्ड है, सॉलिड है, उसको दबाइए वो दबेगा नहीं है आपसे। क्यों? क्योंकि उसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं ना वो बहुत पास पास होते हैं, एकदम टाइटली एक दूसरे को पकड़ के रखते हैं।
Then आता है लिक्विड, चीज़ें लिक्विड भी होती हैं, ठीक है, जैसे कि आपका पानी हो गया, आपका तेल हो गया, ये लिक्विड में आते हैं। एंड गैसेस सबको पता है, oxygen gas, carbon dioxide gas, ठीक है, तो गैसेस भी हमारे आसपास होती हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं भाई सॉलिड्स क्या होते हैं, ठीक है। तो तीन स्टेट कौन कौन सी बात करें हमने, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। अब हम बात करेंगे कि भाई सॉलिड्स क्या होते हैं। होल्ड your pencil tightly, आप अपनी पेंसिल को कस के पकड़ लीजिए। Do you feel its hardness, क्या आपको इसकी हार्डनेस की कितनी हार्ड है ये फील हो रहा है? It is a solid. भाई ये क्या है, पेंसिल कैसी है, ये सॉलिड है। Solids have a fixed shape. Solids चीज़ों की जो होती हैं वो शेप फिक्स होती है। ग्लास की शेप ग्लास की रहेगी, आप ज़मीन में रख दो, स्लैब पे रख दो, मेज पे रख दो, ग्लास की क्या शेप बदल जाएगी? नहीं बदल जाएगी ना। तो सॉलिड्स की जो शेप होती है वो कैसी होती है, फिक्स होती है। And a definite volume. Definite volume का मतलब होता है कि वो जितनी जगह घेर रहा है वो उतनी ही जगह घेरेगा हर जगह। ये नहीं होगा कि आपको ग्लास मेज पे रखने के बाद ऐसा लगेगा कि यार स्लैब पे रखा था तो कम जगह घेर रहा था, मेज पे रखा है तो ज़्यादा जगह घेर रहा है, ऐसा तो नहीं होता। वो ग्लास जितनी जगह मेज पे घेरेगा उतनी ही जगह वो आपके स्लैब पे घेरेगा, उतनी ही जगह वो आपकी चेयर पे रख दोगे तो घेरेगा, उतनी ही जगह आप पलंग पे रख दोगे तब घेरेगा। यानी कि जो हमारा सॉलिड होता है वो उतनी ही जगह घेरता है, यानी कि उसका जो वॉल्यूम होता है वो सेम रहता है। क्लियर है यहाँ तक? आगे देखते हैं। This is so because, ऐसा इसलिए होता है, the molecules in a solid are tightly packed. जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, छोटे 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 मॉलिक्यूल्स जो होते हैं सॉलिड्स के, वो बिल्कुल टाइटली पैक्ड होते हैं, बिल्कुल आपस में एकदम टच किए होते हैं। They can not move around, वो इधर उधर ऐसे नहीं मूव कर सकते। How ever फिर भी we can change the shape of some solids by using force. कुछ हम सॉलिड्स का शेप बदल लेते हैं जब हम उन पर फोर्स लगाते हैं, ठीक है। आप पीटो किसी चीज़ को कस कस के तो उसका शेप थोड़ा चेंज हो जाता है, है ना। तो जनरली सॉलिड्स का शेप जो होता है वो सेम रहता है, लेकिन अगर हम उस पर बहुत ज़्यादा फोर्स लगाएँ तो हम उसके शेप को थोड़ा बहुत बदल सकते हैं, ठीक है। हाउ एवर फिर भी we can change the shape of some solids by using force. Press a rubber ball, एक रबर की बॉल जो होती है वो सॉलिड है, अगर आप उसे प्रेस करेंगे तो थोड़ा उसका शेप जो है वो चेंज होगा। The shape of the ball changes, change होता है। So solids have a fixed shape and a fixed volume. Solids का जो शेप होता है वो फिक्स होता है, सॉलिड्स की जो वॉल्यूम होती है कि वो जगह कितना घेर रहा है वो भी फिक्स होता है। liquids की बात करो तो मिल्क is a liquid, दूध क्या है भाई हमारा लिक्विड है। Is it hard, क्या दूध हार्ड होता है? तो डेफिनेटली दूध तो हार्ड नहीं होता। दूध क्या होता है? लिक्विड होता है। Can you hold it in your hand, दूध को अपने हाथ में होल्ड कर सकते हो? नहीं कर सकते हम दूध को अपने हाथ में होल्ड, ठीक है। That's very true कि हम दूध को अपने हाथ में होल्ड नहीं कर सकते। No, it does not have a fixed shape, इसकी कोई शेप फिक्स ही नहीं होती। Because the molecules in a liquid are loosely packed, जो मॉलिक्यूल्स होते हैं इसके वो बिल्कुल लूजली पैक्ड होते हैं, बिल्कुल मतलब ऐसा कह सकते हैं कि देखो जो सॉलिड होता है उसके होते हैं मॉलिक्यूल्स इस तरह से बिल्कुल पास पास, ठीक है, एकदम टाइटली पैक्ड। लिक्विड के होते हैं थोड़े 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 दूरी पर मॉलिक्यूल्स, ठीक है। गैस के होते हैं बहुत दूर दूर, ठीक है। तो इस तरह से तीनों के मॉलिक्यूल्स होते हैं। अब liquids में और बात कर लेते हैं। It does not have a fixed shape because the molecules in a liquid are loosely packed and can move around. अगर आपसे मैम ये पूछे कि भाई जो liquids होते हैं उनकी शेप जो है वो सेम क्यों नहीं रहती है ना, फिक्स्ड शेप क्यों नहीं होती, इसलिए नहीं होती क्योंकि जो लिक्विड के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो दूर दूर पैक्ड होते हैं, वो टाइटली पैक्ड नहीं होते, लूजली पैक्ड होते हैं, ये कारण होता है। और ये इधर उधर मूव कर सकते होते हैं। It can be poured into a vessel, हम उसे बर्तन में डाल सकते हैं। So liquids take, take the shape of the vessel in which they are kept. तो लिक्विड जो होता है ना, तो जिस बर्तन में आप डालोगे उसी की वो शेप ले लेता है। लिक्विड जिस बर्तन में डाला जाता है उसी की वो शेप ले लेता है। इसी वजह से हम कह सकते हैं कि liquids, thus liquids have no fixed shape. Liquids की फिक्स्ड शेप नहीं होती, they take the shape of the container in which they are poured. वो उसी कंटेनर की शेप ले लेते हैं जिसमें उनको डाला जाता है, ठीक है। लिक्विड जैसे ग्लास में डालोगे तो ग्लास की शेप ले लेगा, उसी को कप में डालोगे कप की शेप ले लेगा। लिक्विड का अपना कोई शेप नहीं होता है। एंड can be poured, हम उसको पोर कर सकते हैं, उसको डाल सकते हैं, उड़े ले सकते हैं किसी बर्तन में। एंड can flow, और ये बहता है, ठीक है, लिक्विड बहता है, पानी बहता है ना, तेल बहता है ना, वही बता रहे हैं। अब हम गैसेस की बात कर लेते हैं। अच्छा, एक लाइन रह गई है और how ever फिर भी liquids have a fixed volume, जगह सेम ही घेरेगा, मतलब जितनी जगह वो ग्लास में घेरा उतनी ही कप में घेरेगा, और उतनी ये नहीं है कि जैसे गैस होती है ना कि आप कहीं भर देंगे तो वो पूरी जगह घेर लेगी। liquids के साथ ऐसा नहीं होता, liquids को वॉल्यूम सेम ही होता है, liquids का जगह उतनी ही घेरता है liquid. Gases, try to catch and hold in your hand, अब आप पकड़ने की कोशिश करो, होल्ड करने की कोशिश करो स्मोक यानी धुएँ को ऑफ आ लाइटेड अगरबत्ती। आप पूजा में अगरबत्ती जलाते हो तो उसको जो धुआँ उड़ रहा है तो उसको पकड़ने की कोशिश कीजिए, तो आप नहीं पकड़ पाएँगे। क्यों नहीं पकड़ पाएँगे? धुआँ तो हमारे हाथ में आ ही नहीं सकता बच्चे। तो can you do it? No, हम नहीं कर सकते, हम धुएँ को नहीं पकड़ सकते। Can you see the air around you, क्या तुम अपने आसपास की एयर को देख सकते हो? तो नहीं भाई, एयर तो हमें दिखाई नहीं दिखती, नहीं देती। तो एयर क्या होती है, हवा होती क्या है? Air is a mixture of gases. Air यानी कि हवा जो होती है वो होती है गैसेस का mixture. Smoke can be seen but air can not be seen. धुआँ तो हमें दिख जाता है लेकिन एयर हमें नहीं दिखाई देती। धुआँ तो हमें दिख जाता है, एयर हमें दिखाई नहीं देती। You can not hold a gas in your hand, तुम गैस को होल्ड ही नहीं कर सकते अपने हाथ में। When air is filled into a balloon, जब हम हवा भर देते हैं किसी बैलून में, it takes up all the space inside the balloon. तो बैलून के अंदर जितनी भी वो जगह होती है वो घेर लेती है। ठीक है, बैलून के अंदर जितनी भी जगह होती है एयर उस पूरी जगह को घेर लेती है। When the air is filled into the balloon it takes up all the spaces inside the balloon. We can pump more and more air into a football. हम ज़्यादा से ज़्यादा हवा भर पाते हैं फुटबॉल के अंदर। It means more air can be filled into the same space. हम सेम स्पेस में इससे पता चलता है कि हम ज़्यादा हवा भी भर सकते हैं, हम कम हवा भी भर सकते हैं और हम ज़्यादा हवा भी भर सकते हैं। It means more air can be filled into the same space. ठीक है, the smell of a perfume spreads quickly. जो परफ्यूम का स्मेल होता है वो एकदम से क्विकली जो है वो फैल जाता है। स्मेल जो होता है परफ्यूम का होता है ना, लगाया पापा ने और पूरे घर को खुशबू आ रही है, ऐसा होता है ना। तो क्यों ऐसा होता है? क्योंकि गैस के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं बच्चे वो बहुत लूजली पैक्ड होते हैं, एकदम उड़ उड़ के इधर उधर चले जाते हैं। ठीक है, तो जब वो मूव कर जाते हैं, इधर उधर उड़ जाते हैं, तो वो आपकी नाक में भी पहुँचते हैं और आपको वो खुशबू आ पाती है। I hope आपको समझ आ रहा होगा। The smell of a perfume spreads quickly from one corner to the room to the other. एक कोने से of the room to the other, मतलब एक कम कोने से दूसरे कोने तक इस तरह से फैल जाते हैं। This is so because, ऐसा इसलिए होता है, the molecules in the gases are very loosely packed. जो मॉलिक्यूल्स होते हैं गैसेस के वो बहुत लूजली पैक्ड होते हैं। ठीक है, and it can flow easily, बहुत आसानी से ये फ्लो हो जाते हैं। हैव नो फिक्स्ड शेप, इनका कोई फिक्स्ड शेप नहीं होता, फिक्स्ड इनका वॉल्यूम नहीं होता। Fill the space of a vessel, बर्तन का जो स्पेस होता है ये पूरा घेर लेते हैं। And flow more easily than liquids, liquids के मुकाबले ज़्यादा आसानी से ये जो हैं क्या करते हैं भाई, फ्लो कर जाते हैं आराम से, मतलब ये मूव करते हैं। नेक्स्ट आते हैं states of matter are interchangeable. भाई सॉलिड को लिक्विड और लिक्विड को सॉलिड, सॉलिड को लिक्विड, लिक्विड को गैस, ऐसा भी हम चेंज करते हैं। ऐसी कौन सी चीज़ है जो तीनों स्टेट में पाई जाती है, वो है पानी। पानी जो होता है लिक्विड होता है, फ्रिजर में रख दो बर्फ़ बन जाएगा तो सॉलिड बन जाएगा, बर्फ़ बाहर निकालो वापस से लिक्विड हो जाएगी, लिक्विड को उबालने रख दो तो वो इवेपोरेट होने लगेगा और वो क्या हो जाने लगेगा, गैस बन जाने लगेगा। I hope यहाँ तक भी क्लियर है। आगे चलते हैं। It is clear from the figure 5.3 that one from the matter can be change into another by heating और कूलिंग। जो मैंने पानी का एग्जाम्पल दिया था वही आपको ऊपर बता रखा होगा। ठीक है, इस तरह के एग्जाम्पल्स आपको दिखा रखे हैं। अब आइए टेक अ वैक्स, आपको मोम लेनी है। ठीक है, मोम का जो कैंडल होता है ना हमारा, मोमबत्ती जो होती है वो लेनी है। ठीक है, let it burn, इसको जलने दीजिए ना, ऑब्जर्व it carefully, इसको ध्यान से आपको ऑब्जर्व करना है। What happens to the wax after some time, क्या होता है थोड़ी देर बाद इस मोमबत्ती के साथ, वैक्स के साथ क्या होता है बच्चे, पिघल जाएगी और क्या होगा। ठीक है, अब यहाँ पर दे रखी है आपको एक एक्टिविटी, चलो देख ही लेते हैं इसको भी। डिजॉल्विंग Solids in water, तो पानी के अंदर सॉलिड को डिजॉल्व करना, घोलना एक तरीके से। Take a beaker half filled with water, एक बीकर लीजिए जिसमें आधा पानी भर रखा हो। Put some sugar in it, इसके अंदर थोड़ी सी चीनी डालिए। एंड स्टिर वेल, उसको अच्छे से चलाइए। Can you see the sugar now, अब आपको शुगर दिख रही है। नो, टेस्ट the water, अब आप पीजिए पानी को तो आपको लगेगा हाँ पानी तो मीठा है। Is it sweet? Yes it is. पानी में चीनी घोलोगे तो पानी कैसा हो जाएगा, मीठा हो जाएगा, सिंपल सी बात है। This is because the sugar has dissolved in the water. ये ऐसा इसलिए हुआ कि जो चीनी थी वो पानी के अंदर घुल गई अच्छे से।
The liquid is now a sugar solution. जो लिक्विड है वो अब एक शुगर का मीठा मीठा सॉल्यूशन बन गया है। In the solution sugar is the solute. अब ये याद रखना, सॉल्यूशन और सॉल्यूट में जो सॉल्वेंट और सॉल्यूट जो होता है, सॉल्वेंट है पानी, सॉल्वेंट वो चीज़ होती है जिसमें कोई चीज़ घुल जाती है, और सॉल्यूट वो होता है जो घोला जाता है। नमक और पानी में सॉल्वेंट है पानी, नमक सॉल्यूट है। अब मैं छोटी सी ट्रिक बताती हूँ, ऐसा करके देख लेना, याद हो जाया करेगा। सॉल्वेंट की स्पेलिंग बड़ी है तो जो ज़्यादा है वो क्या है हमारा सॉल्वेंट है। जो सॉल्यूट छोटी स्पेलिंग है, जो चीनी नमक तो कम ही डालोगे ना घोलने के लिए, तो वो सॉल्यूट है, छोटी स्पेलिंग, ठीक है। तो ये ट्रिक थी, ऐसा कुछ है नहीं, बट ट्रिक थी, याद कर सकते हो। सॉल्यूट और सॉल्वेंट बच्चों को याद करने में दिक्कत हो तो, तो ज़्यादा बड़ी स्पेलिंग मतलब ज़्यादा, ज़्यादा मतलब पानी ज़्यादा होता है, सॉल्यूट यानी कि छोटी स्पेलिंग, नमक या चीनी घोलोगे तो वो कम होती है, तो सॉल्यूट नमक या चीनी कुछ भी हो सकता है। इन द, और जो बन के तैयार हुआ क्या हुआ हमारा सॉल्यूशन तैयार हो गया। तो in the solution sugar is the solute and water is the solvent, because sugar dissolves easily in water, पानी में अच्छे से घुल जाती है। We say that sugar is soluble in water. इस तरह से हम कहते हैं कि पानी में जो शुगर जो है वो अच्छे से सॉल्यूबल है, ठीक है, घुल जाती है। What happens when sugar dissolves in water? होता क्या है जब शुगर डिजॉल्व हो जाती है पानी में? When we put sugar in water, जब हम पानी में चीनी डालते हैं, its molecules scatter throughout the water. इसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो फैल जाते हैं पानी में पूरी तरह से। They occupy the empty spaces in between the molecules of water. देखो अब आप ना एक ग्लास में आपने पानी लिया, ठीक है, पानी के मॉलिक्यूल्स ऐसे ऐसे फैले हुए हैं। अब आपने चीनी डाली तो इनके बीच में जो जगहें हैं ना, चीनी के मॉलिक्यूल्स यहाँ जाके सेटल हो जाएँगे, इन्हीं के बीच में हो जाएँगे। इसीलिए पानी अगर इतना है ना तो इतना ही रहता है, ये नहीं होता कि चीनी डाला तो आप पानी बढ़ा देंगे। क्यों? क्योंकि जब तक तो कम से कम ऊपर नहीं आएगा जब तक इनके मॉलिक्यूल्स के बीच में जो है वो जगह रहती है, ठीक है। तो पानी के मॉलिक्यूल्स के बीच में ही चीनी के मॉलिक्यूल्स घुल मिल जाते हैं और इस तरह से हम कह सकते हैं कि भाई ये क्या सॉल्यूशन हमारा तैयार हो गया है। समझ में आ रहा है? दे ऑक्यूपाई द एम्प्टी मतलब खाली spaces in between the molecules of water. This is why, यही कारण है कि शुगर सीम्स टू डिसअपियर, मतलब गायब हो जाती है when it dissolves in water, जब ये पानी में घोल दी जाती है। The sugar solution does not look different, sugar जो सॉल्यूशन होता है वो डिफरेंट नहीं दिखाई देता फ्रॉम प्योर वाटर से। हाउएवर फिर भी it test sweet है ना, तो टेस्ट करने में तो ये मीठा होता है। Now let us compare the volume of the solvent and solution through the following activities. Take some water in a beaker, ठीक है, पानी लिया हमने बीकर में। Make the water level by pasting a strip of a paper outside the beaker. हमने क्या किया, हमने निशान लगा लिया कि भाई यहाँ तक हमारा पानी है। ऐड किया three spoon of sugar of water and then stir well, उसको अच्छे से चला दिया। What happens to the water level in the beaker? It remains same. क्यों? क्योंकि हमने बताया आपको कि बीच में जो पानी के मॉलिक्यूल्स की जगह होती है, चीनी के मॉलिक्यूल्स वहीं जाके सेटल हो जाते हैं, इसीलिए वो ऊपर लेवल नहीं होता। The above activity show करती है that the volume of the solution remains almost the same as the volume of the solvent. Solvent के वॉल्यूम कि मतलब जैसे ही रहती है, वॉल्यूम बढ़ता नहीं है, जगह वो और ज़्यादा नहीं घेरता है। This is because sugar does not take up any extra space. इससे हम पता चलता है कि शुगर कोई एक्स्ट्रा स्पेस नहीं घेरती है। Its molecules only fill up the empty spaces. इसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो केवल भर देते हैं खाली जगहों को between the molecules of water, पानी के मॉलिक्यूल्स के बीच में। अब यहाँ जो है हमारा चैप्टर ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो गया है। अब ये देखो, ये दे रखा है ना, शुगर सॉल्यूशन में शुगर सॉल्यूट है, वाटर जो है वो सॉल्वेंट है, और जो तैयार हुआ वो हमारा सॉल्यूशन है। ये बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। And that's all in this video. Video अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.